नमस्कार दोस्तों, तो आज का ये जो video है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको तो ज़रूर इन्फॉर्मेशन मिल ही गया होगा कि jio phone next finally launch हो चुका है और अगर आप jio के ऑफिशियल साइट में देखेंगे तो उसमें भी उस स्मार्टफोन का जो प्राइस वो आपको देखने को मिलेगा। लेकिन आपको शायद ये न्यूज़ भी मिला होगा कि वो स्मार्टफोन आपको सिर्फ दो हज़ार रुपये पे मिलेगा और बाकी के जो पेमेंट वो आप दो साल तक ई एम आई की मदद से पेमेंट कर सकते हैं। लेकिन इस video में आपको ये जो jio की तरफ से jio Phone launch हुआ है इसका सच्चाई मैं आपको बताऊंगा और मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा video पूरा अंत तक देखिए, तो हो सकता है कि मैं आपका बहुत सारा पैसा बचा पाऊँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का video बिना कोई वक्त खबर। आज का video शुरू करने से पहले अगर आप gadget world चैनल पे नए हैं और ऐसी video आगे भी देखना चाहते हैं तो gadget world चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो पहले तो मैं आपको इस स्मार्टफोन के ज़रा दो स्पेसिफिकेशन के बारे में बता देता हूँ, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोगों ने मुझे ये सवाल पूछा है, ये जो jio का स्मार्टफोन लॉन्च हुआ है क्या इसमें आपको डुअल सिम का फीचर मिलेगा? जी हाँ, बिल्कुल आपको डुअल सिम का फीचर मिलेगा, लेकिन ये चीज़ ध्यान में रखना दोनों ही सिम लॉक्ड सिम है। इसका मतलब उसमें सिर्फ आपको jio का ही सिम कार्ड इस्तेमाल करने को मिलेगा, कोई दूसरे कंपनी का सिम कार्ड आप इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं कर सकते। और अगर इस स्मार्टफोन के प्राइस के बारे में बात करें, देखिए वैसे तो ये जो स्मार्टफोन छः हज़ार पाँच सौ रुपये पर लॉन्च हुआ है, अगर आप दुकान में जाके मतलब jio स्टोर में जाके अगर आप डायरेक्टली पूरा पैसा पेमेंट करके फ़ोन को खरीदना चाहते हैं तो ठीक है, इसके लिए आपको कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज देने की कोई ज़रूरत नहीं। लेकिन अगर आप jio Phone लेने के लिए ई एम आई ऑप्शन पे जाना चाहते हैं तो आपके लिए टोटल दो ऑप्शन है, एक तो है एटीन मंथ का ऑप्शन, दूसरा है ट्वेंटी फोर मंथ का ऑप्शन। और जैसे कि इस पिक्चर में देख सकते हैं ये अठारह और ट्वेंटी फोर मंथ जब तक ये ई एम आई चलेगा तब तक आपको पर डे फ्री डेटा और कॉलिंग भी मिलेगा। तो पहले मैं आपको ये दिखा देता हूँ कि ये जो छः हज़ार पाँच सौ रुपये पे jio phone next launch हुआ है, क्या इस प्राइस पॉइंट में ये फ़ोन बढ़िया है या फिर दूसरा कोई स्मार्टफोन अच्छा है? तो जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं छः हज़ार से सात हज़ार रुपये के अंदर आज के दिन में टोटल चार स्मार्टफोन सबसे बढ़िया है। एक तो है आज जो लॉन्च हुआ है jio Phone Next, जिसका प्राइस है छः हज़ार पाँच सौ रुपये। दूसरे स्मार्टफोन का नाम है जियोनी मैक्स प्रो, सात हज़ार रुपये पे एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। तीसरा स्मार्टफोन है फ्लिपकार्ट मार्क्यू एम थ्री, ये बस बिग बिलियन डे के दौरान लॉन्च हुआ था, इसका प्राइस है छः हज़ार रुपये। और चौथे स्मार्टफोन का नाम है रेडमी नाइन ए स्पोर्ट, ये बस पिछले महीने वो जो अमेजन ग्रेट इंडियन सेल हुआ था उसके दौरान ये लॉन्च हुआ है। तो इधर हम इस jio Phone Next के साथ ये बाकी तीन स्मार्टफोन का कंपेरिजन करेंगे। पहले हम देखते हैं डिस्प्ले के मामले, जैसे कि आप देख सकते हैं jio की स्मार्टफोन को छोड़ के बाकी जो भी कंपनी इस प्राइस पॉइंट में अवेलेबल है सभी कंपनी आपको छः इंच से ज़्यादा एलसीडी डिस्प्ले प्रोवाइड कर रहा है, लेकिन स्पेशली jio का ये जो फ़ोन ये आपको साढ़े पाँच इंच का डिस्प्ले प्रोवाइड कर रहा है। नेक्स्ट अगर हम प्रोसेसर के बारे में बात करें, jio को छोड़ के बाकी जो तीन कंपनी वो आपको सेम प्राइस पॉइंट में ऑक्टा कोर प्रोसेसर प्रोवाइड कर रहा है। उसमें से जो जियोनी और फ्लिपकार्ट उसमें आपको यूनिसोक कंपनी की तरफ से आने वाला कोई ऑक्टा कोर प्रोसेसर मिलेगा जिसका स्पीड है वन पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज़। लेकिन रेडमी के फ़ोन पे आपको थोड़ा सा better Helio G twenty five processor मिलेगा। लेकिन सेम प्राइस पॉइंट में jio आपको बहुत ही पुराना स्नैपड्रैगन टू फिफ्टीन वाला प्रोसेसर प्रोवाइड कर रहा है। नेक्स्ट अगर हम कैमरे के बारे में बात करें, वैसे इस जगह पे ये जो चारों कंपनी एग्जैक्टली सेम काम कर रहा है, क्योंकि सभी में आपको तेरह मेगापिक्सल का मेन सेंसर मिलेगा, कुछ में आपको फाइव मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा, कुछ में आपको एट मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा।
अगर हम वेरिएंट के बारे में बात करें, इधर भी सभी स्मार्टफोन एग्जैक्टली सेम है, क्योंकि इसमें आपको jio, जियोनी, फ्लिपकार्ट और रेडमी चारों पे ही आपको two G B thirty two G B variant वाला ऑप्शन मिलेगा। जियोनी के स्मार्टफोन में आपको तीन G B thirty two G B variant मिलेगा और सभी में आपको एस डी कार्ड का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा। और हाँ, ये चीज़ मैं आपको कह देता हूँ, सभी में आपको two plus one card system मिलेगा। इसका मतलब दो सिम कार्ड और एक एस डी कार्ड आप सेम टाइम इस्तेमाल कर पाएंगे। नेक्स्ट अगर हम सभी के बैटरी के बारे में बात करें, यही दरअसल एक jio Phone Next का सबसे बड़ा डिसअपॉइंटिंग चीज़, क्योंकि इसमें आपको मिलता है सिर्फ और सिर्फ तीन हज़ार पाँच सौ एम एच का बैटरी, जो कि आज के दिन के कोई स्मार्टफोन के लिए बहुत ही ज़्यादा बुरा है। लेकिन अगर आप सेम प्राइस पॉइंट में बाकी के फ़ोन को देखेंगे, जैसे कि फ्लिपकार्ट और रेडमी के फ़ोन में आपको पाँच हज़ार एम एच बैटरी मिलता है और ये जियोनी के फ़ोन पे आपको छः हज़ार एम एच बैटरी मिलता है। तो इस मामले में ये जो jio Phone Next ये ऑब्वियसली बहुत ही ज़्यादा पीछे है। तो मतलब इधर हम क्या चीज़ समझ पाते हैं, ये जो छः हज़ार पाँच सौ रुपये में jio Phone Next launch हुआ है, अगर हम इस प्राइस पॉइंट के बाकी के फ़ोन के साथ कंपेयर करेंगे तो उसके आसपास भी नहीं है, क्योंकि डिस्प्ले छोटा है, प्रोसेसर बहुत ही लो है और सबसे मेन चीज़ जो बैटरी वो बस है तीन हज़ार पाँच सौ एम एच बैटरी। तो मतलब सेफ और सेफ हार्डवेयर के बेसिस पे ये जो jio Phone Next है बिल्कुल भी बढ़िया फ़ोन नहीं है। तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा अगर आप jio Phone Next को ई एम आई की मदद से लेना चाहते तो आपको टोटल कितना पेमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि ये चीज़ किसी ने नहीं देखा है। ये चीज़ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। देखिए इधर मैंने ये चीज़ आपको अच्छे तरीके से ग्राफ की मदद से समझा है। जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं, अगर आप jio Phone Next को ई एम आई की मदद से लेंगे तो आपको डाउन पेमेंट करना पड़ेगा दो हज़ार रुपये का, जैसे कि देख सकते हैं इस साइड में मैंने लिख दिया है। लेकिन अगर आप ई एम आई ऑप्शन पे जाएंगे तो आपको इसके लिए प्रोसेसिंग फ़ी एक्स्ट्रा पाँच सौ एक रुपये का लगेगा, जो कि इस टोटल कॉस्ट से एक्स्ट्रा है। मतलब इस छः हज़ार पाँच सौ रुपये के अंदर पाँच सौ एक रुपये नहीं है, स्पेशली इस ई एम आई के प्रोसेसिंग के लिए आपको अलग से पाँच सौ एक रुपये पेमेंट करना पड़ेगा। और उसके बाद क्योंकि आप ये फ़ोन ले रहे थे ऑब्वियसली ई एम आई के थ्रू आपको पेमेंट करना पड़ेगा। अब ई एम आई के लिए आपके पास टोटल चार प्लान है, जैसे कि देख सकते हैं, एक तो ये ऑलवेज ऑन, उसके अलावा टोटल तीन अलग अलग प्लान देखने को मिलेगा। अगर हम ये चारों प्लान में से सबसे जो सस्ते प्लान जिसका नाम है ऑलवेज ऑन प्लान, अगर हम उसे देखेंगे तो इस जगह आप देख सकते हैं ये जो प्लान ये बस दिखावे के लिए प्लान है। हर महीने पे आपको बस सौ मिनट का टॉक टाइम मिलेगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा लो है। हाँ, अगर ये होता कि पर डे सौ मिनट तो ठीक है, लेकिन इसमें आपको पर मंथ हंड्रेड एम बी का टॉक टाइम मिलेगा, जो डेटा वो तो बिल्कुल भी इसमें नहीं है। लेकिन फिर भी हम इधर ये जो कैलकुलेशन सिर्फ यही प्लान के ऊपर करेंगे। तो जैसे कि देख सकते हैं अगर हम ऑलवेज ऑन प्लान के जो ट्वेंटी फोर मंथ्स वाला टाइम पीरियड है अगर हम उसके जरिए पेमेंट करेंगे तो हमें नेक्स्ट ट्वेंटी फोर मंथ्स तीन सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से पेमेंट करना पड़ेगा, जिसके लिए हमें टोटल सात हज़ार दो सौ रुपये खर्चा करना पड़ेगा। तो इधर हम क्या चीज़ देख पाते हैं, छः हज़ार पाँच सौ रुपये के स्मार्टफोन के लिए हमें टोटल खर्चा करना पड़ेगा नौ हज़ार सात सौ रुपये, जो कि बिल्कुल भी अच्छा डील नहीं है। इसके बाद आप इस नेक्स्ट चार्ट में देख सकते हैं, अगर आप इस ऑलवेज ऑन प्लान के ट्वेंटी फोर मंथ्स नहीं, लेकिन अगर आप एटीन मंथ्स के लिए वो ऑफर लेंगे तो उसके लिए आपको तीन सौ रुपये के बजाय तीन सौ पचास रुपये पेमेंट करना पड़ेगा एटीन मंथ्स तक। तो उसके लिए आपको टोटल पेमेंट करना पड़ेगा छः हज़ार तीन सौ रुपये। और अगर हम इसके फाइनल हिसाब को करते तो हमें इसके लिए टोटल आठ हज़ार आठ सौ रुपये पेमेंट करना पड़ेगा। तो इधर भी आप देख सकते हैं छः हज़ार पाँच सौ रुपये के स्मार्टफोन के लिए हमें पेमेंट करना पड़ रहा है टोटल आठ हज़ार आठ सौ रुपये अगर आप ई एम आई ऑप्शन पर जाएंगे। और ये जो ऑलवेज ऑन वाला प्लान, जैसे कि इसमें आप देख सकते हैं, ये बस टोटली दिखावे के लिए प्लान है, क्योंकि इसमें आपको कोई भी डेटा प्लान या फिर कॉलिंग प्लान देखने को नहीं मिलेगा। इसके बाद हम जो प्लान को देखेंगे वो एक प्रॉपर प्लान है, क्योंकि इसमें आपको अनलिमिटेड कॉलिंग मिलेगा, उसके साथ पर डे डेढ़ जी बी का फोर जी डेटा मिलेगा। मतलब इधर दरअसल हम जो फाइव फिफ्टी फाइव रुपीज़ वाला जो प्लान है, जो कि हमें हर तीन महीने पे रिचार्ज करना पड़ता है, हम उसी प्लान के बारे में बात कर रहे हैं। तो अगर आप इस jio का ये जो लार्ज प्लान इसे आप चूज़ करते हैं, जो कि आपको ट्वेंटी फोर महीने तक पेमेंट करना पड़ेगा, इसके लिए आपको नेक्स्ट ट्वेंटी फोर महीने तक पर महीने फोर फिफ्टी रुपीज़ पेमेंट करना पड़ेगा, जिसका टोटल कॉस्ट होता है दस हज़ार आठ सौ रुपये। और अगर हम दो साल में टोटल खर्चे के बारे में बताएं तो आप देख सकते हैं छः हज़ार पाँच सौ रुपये के एक स्मार्टफोन के लिए हमें पेमेंट करना पड़ेगा तेरह हज़ार तीन सौ रुपये। तो आप समझ ही सकते हैं jio का ये जो ई एम आई वाला स्कीम है टोटली बेकार है, क्योंकि अगर आप jio Phone Next ऐसे ई एम आई की मदद से खरीदने जाएंगे तो आपको नॉर्मल स्मार्टफोन के मुकाबले एग्जैक्टली दुगना पेमेंट करना पड़ेगा, जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं। लेकिन इधर मैं आपको एक और चीज़ भी दिखाऊंगा, अगर आप ऐसे ई एम आई के बजाय फुल कैश पेमेंट करेंगे, मतलब छः हज़ार पाँच सौ रुपये डायरेक्ट पेमेंट करेंगे, तो आप देख सकते हैं इसके लिए आपको सिर्फ छः हज़ार पाँच सौ रुपये पेमेंट करना पड़ेगा। अगर आप डायरेक्ट कैश पेमेंट करेंगे तो उसके लिए आपको कोई भी प्रोसेसिंग फी नहीं लगेगा। और उसके बाद अगर हम वो फाइव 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 रुपीज़ वाला जो jio का प्लान है, जिसके मदद से हमें पर डे डेढ़ जी बी डेटा मिलता है और तीन महीने तक अनलिमिटेड कॉलिंग मिलता है, अगर हम उसे दो साल के लिए रिचार्ज कर देंगे तो हमें टोटल चार हज़ार चार सौ चालीस रुपये का खर्चा होगा। तो आप देख सकते हैं अगर आप jio Phone Next खरीदते टोटल पैसे एक साथ पेमेंट करके, उसके साथ अगर आप डेटा प्लान लेंगे तो आपको टोटल खर्चा पड़ेगा दस हज़ार नौ सौ चालीस रुपये, मतलब ये नॉर्मल पेमेंट है। और इधर ये चार्ट देखा आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आप ई एम आई ऑप्शन पे जाएंगे तो आपको खामों का बहुत ही ज़्यादा पेमेंट करना पड़ेगा। और मैंने अभी अभी ये जो चार्ट दिखाया कि ये जो फुल कैश पेमेंट, इसके लिए आपको दो साल में टोटल दस हज़ार नौ सौ रुपये पेमेंट करना पड़ेगा। लेकिन अगर मुझे दो साल में टोटल दस हज़ार नौ सौ रुपये पेमेंट करना ही पड़ेगा तो मैं छः हज़ार पाँच सौ रुपये खर्चा करके jio Phone Next क्यों लूँगा, जिसमें हम jio सिम के अलावा और कोई भी सिम कार्ड यूज़ नहीं कर सकते, हमें ज़बरदस्ती ज़्यादा पेमेंट करना पड़ेगा डेटा और कॉलिंग के लिए। उसके बजाय आपके लिए सबसे बेटर ऑप्शन यही होगा। छः हज़ार पाँच सौ रुपये मैंने इस video पे दिखा दिया है। jio के अलावा और भी बहुत सारे बढ़िया स्मार्टफोन है, आप उसमें से कोई एक स्मार्टफोन को चूज़ कीजिए, नॉर्मल कैश ऑन डिलीवरी या फिर ई एम आई की मदद से उसे खरीदिए, वो आपके लिए सेम प्राइस पॉइंट में बेटर स्मार्टफोन होगा। और उसके बाद आप ये सेम jio का जो डेढ़ जी बी वाला प्लान है उसे रिचार्ज कर लीजिए, तो आपको जो ओवरऑल खर्चा वो बहुत ही कम होगा। तो मतलब इस video के आखिर में मैं आपको एक ही चीज़ कहना चाहूँगा, jio ने ये जो फ़ोन लॉन्च किया है स्पेसिफिकेशन वाइज बिल्कुल भी बढ़िया स्मार्टफोन नहीं है, क्योंकि सेम प्राइस पॉइंट में और भी बढ़िया स्मार्टफोन आपके लिए अवेलेबल है। अगर आप इस स्मार्टफोन को ई एम आई की मदद से लेंगे तो वो तो बिल्कुल भी बेकार है, क्योंकि स्मार्टफोन का जो प्राइस उससे एग्जैक्टली दुगना पेमेंट करना पड़ेगा टोटल दो साल में, जो कि आपके लिए बिल्कुल भी वैल्यू फॉर मनी ऑप्शन नहीं होगा। वैसे भी आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि क्या आप jio Phone Next लेना चाहेंगे या फिर नहीं। अगर आप लेना चाहेंगे तो आप ई एम आई पे लेंगे या फिर फुल कैश पेमेंट करके लेंगे, वो मैं ज़रूर देखना चाहूँगा। तो मिलता है अगली video में, तब तक stay tuned and always remember, think positive, be positive. Thank you.